हर बार बजट से आम आदमी को उमीदे होती हैं टैक्स में रहात मिलेगी देश के विकास का बढ़ियां खाका दिखेगा लेकिन हमेशा ऐसा संबो नहीं होता है एक बार तो इस देश में ब्लैक बजट पेश किया गया था बजट पेश करते हुए खुद तब के वित्तमंत्र सपोर्ट की नहीं कहा था कि वो ब्लैक बजट पेश करने को मझबूर हैं तो आखिर क्या होता है ब्लैक बजट और इसे क्यों पेश किया गया था ये भी बताएंगे कि इस ब्लैक बजट का भारत कि सियासत पर कितना असर पड़ा रमしकार में उपेंद कुमार निस्यासत की एक अपील है अगर आपको सियासत की मेरी कहानियां अच्छी लगती हैं तो आप क्विंट मेंबर बनिए और हमें सपोर्ट कीजिए इसके कई फायदे भी हैं जिने आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं भारत में सिर्फ एक बार ब्लैक बजट आया था साल था 1970 इसकी नौबत क्यों आई यह समझने के लिए आपको 1977 से काफी पीछे जाना होगा साल 1975 में एक चीन से यूध ने भारत को अपने रक्षा शित्र को मजबूत करने के लिए विवश कर दिया उस पर बेतहाशा पैसा खर्च हुआ इसके तीन साल बाद ही साल 1965 में पाकिस्तान के साथ यूध ने भारत की अर्थवयोस्था की कमर त हटका तब लगा जब मौनसून ने भारत का साथ छोड़ दिया सूखा और खादे संकट ने भारत में अकाल को जंग दिया अजादी के बाद भारत सबसे बुरे दोर से गुजर रहा था ततकालीन प्रधान मंत्री लाल भादुशास्त्री ने भारती अर्थ विवस्था को पट्री पर लाने के लिए भारी उस जोगों की बजाए धेतों की तरफ रुख किया लाल भादुशास्त्री के इस रुख ने भारत में हरित क्रांती को जंग दिया साल 1986 में लाल भादुशास्त्री की मौत के बाद देश की कमान इंद्रा गांधी के हाथों में आई और इस कम हो गया अमेरिका के गेहू निर्यात पर निर्भर रहने वाला भारत में कठिनाई पैदा हो गई उधर चीन युद्ध के बाद भारत में हतियारों का आयाद शुरू कर दिया था इसका परिगाम रहा कि मार्च 1966 में भारत का विदेशी मुद्रा भंडार गिर कर 625 मिलियन दॉलर के खतरना की सतर तक पहुंच गया था भारत का राजगोश्य घाटा अपने चरम पर था इसी इस्तिती से बचने के लिए एंद्रा गाधी ने भारती रुपे का ओमुल्यन कर दिया ओमुल्यन का मुख्यों देश निर्यात को बढ़ावा देना और देश में की संकट से बचने के लिए जरूरी था जानकारों का मानना है कि अर्थ्वयोस्था में सुधार की सही दिशा में एक कदम भी था धीरे धीरे ही सही भारती अर्थ्वयोस्था पट्री पर लोटने लगी थी लेकिन साल 1971 में दुबारा पाकिस्तान के साथ यूद्ध ने भार लिए बढ़र की बठि जनसंख्या और उर्जाजरूरतों ने इंदरा गांजी को दो हरे रास्टे पर लाकर खड़ा कर दिया अब इंदरा गांदी के 1973 को बजट पेश किया जाना था जनता को उमीद थी कि इस बजट से कुछ रहात मिलेगी बजट पेश करने के लिए संसद में ततकालीन वित्मंत्री यस्वंत राव बी चाहवार खड़े हुए संसद में उपस्तित सदस्य चाहवार की तरफ देख रहे थे कि चाहवार क्या घ बजट में समान इभीमा कमपनियों भारति कॉपर कर्पोरेशन और कोल माइन्स का राश्टी करन के पीछे दलिल दी गई थी कि देश की बढ़ती उर्जा जरूरतों की पूर्ती के लिए नीजी कोईला खान मालिक परियाफ पुझी निवेश नहीं कर रहे हैं उनमें से कु था ताकि निर्बाद रूप से कोईला खनन किया जा सके और उर्जा जरूरतों को पूरा किया जा सके ब्लैक बजट पेश के बाद उमीद थी कि हलाट ठीक होंगे लेकिन राश्टी करन के बाद कोईला खनन में घिरावट ही दर्ज की गई साल 1973 का बजट 550 करोन घाटे का ब जब सरकार का खर्च उसकी कमाई की तुला में बहुत ज्यादा हो जाता है तो इसी इस्तिती को ब्लैक बजट करते हैं ज्यादा खर्च के लिए पैसा जुटाने का एक तरीका होता है कर्ज लेकिन राजकोशिय घाटा इतना ज्यादा था कि एक तो कर्ज लेना मुश्किल दूसरे तब अमेरिका से भारत के रिश्टे खराब थे लियाजा भारत को किसी देश से लोन लेने में भी दिखकत थी इसलिए भारत को ब्लैक बजट पेश करना पड़ा था इस ब्लैक बजट के बाद सरकार की लोग प्रियता और कम हुई इसके महज दो साल बाद ही देश मे बदलने वाला साबित हुआ उसके बाद की कहानी किसी और दीन किसी और एपिसोड में जाते जाते एक बात बता दे हर देश में black budget का मतलब वा नहीं होता है जो भारत में होता है जैसे अमेरिका या निजिलेंड के black budget का मतलब होता है जब बजट में किसी गुपत राशी का प्रावधान किया जाता है ये स्टोरी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और सियासत का अगला एपिसोड किस पर होना चाहिए ये भी सुझाओ दें आप से सियासत का कोई एपिसोड छुट न जाये इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें अगर आप इस कहानी का पॉड़काट सुनना चाहते हैं तो आप क्विंट हिंदी के पॉड़कास सेक्शन में जाकर सुन सकते हैं फिर मिलते हैं एक नए एपिसोड के साथ तब तक के लिए नमस्कार